फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस photoshop के tutorial में हम लोग सीखने वाले हैं किसी भी टेक्स्ट को इमेज के पीछे कैसे लेकर जाते हैं। आप लोगों ने मास्किंग का इस्तेमाल करके हो सकता है किया हो, लेकिन आज का ये ट्रिक बहुत ही यूनिक होगा। आप इसको सीखेंगे तो हर जगह ये काम आ सकता है। देखें कैसे करेंगे। आप सबसे पहले अपने लेयर पैनल में एक ग्रुप ओपन कर लें टॉप के ऊपर। यहाँ लेयर नहीं बल्कि ग्रुप पर क्लिक करेंगे और ये ग्रुप ओपन करेंगे और उसके बाद आप अपने इस टेक्स्ट को ड्रैग करके ऊपर लेकर जाएंगे इस ग्रुप के अंदर। यहाँ पर आप ले जाकर ऐसे छोड़ देंगे। अब आप अपने बैकग्राउंड लेयर पर आ जाएं। यहाँ से आप अपने इस इमेज का सिलेक्शन कर लें। इमेज का सिलेक्शन आप बेहतर ढंग से करेंगे तो सेलेक्ट में जाकर यहाँ से मैं सेलेक्ट सब्जेक्ट करता हूँ, इस इमेज का सिलेक्शन हो जाएगा। ये देखें सिलेक्शन हो गया है। सिलेक्शन होने के बाद आप इसको इन्वर्स कर दें। इन्वर्स करने के लिए आप सिलेक्शन टूल पर रहें, राइट क्लिक करें और यहाँ से सिलेक्शन को इन्वर्स कर दें। और उसके बाद आप लेयर को चेंज करके सिलेक्ट करेंगे ग्रुप वाली इस लेयर को। और अब आप अप्लाई करेंगे layer mask. ये देखिए मैं layer mask पर क्लिक कर रहा हूँ। अब आप मूव टूल पर जाएं, अपने इस टेक्स्ट को जहां चाहें वहां पर आप फिक्स कर सकते हैं। ये देखिए इस इमेज के पीछे जहां चाहूं मैं आराम से फिक्स कर सकता हूं ऐसे। आई होप इस tutorial से आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आप चाहते हैं photoshop को डिटेल्स में सीखना तो आप मेरे प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप जब चाहें मुझे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और किसी तरह का कुछ कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसका सोल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.